मेरा विद्रोह यह डॉक्टर सूर्यबाला लिखित मनोवैज्ञानिक कहानी है। हिंदी की समकालीन व्यंग कथा कहानियों में अपनी विशिष्ट भूमिका के कारण महत्व रखने वाली सूर्यबाला जी ने एक सौ पचास से अधिक कहानियों तथा उपन्यासों का लेखन कार्य किया है। अग्निपाखी, मेरे संधिपत्र, यामिनी कथा और इक्कीस कहानियां यह सूर्यबाला जी की प्रमुख रचनाएं हैं। प्रस्तुत कहानी में लेखिका ने बालमन की इच्छाओं और लालसाओं का तथा पिता की महत्वाकांक्षाओं और अपेक्षाओं का मनोवैज्ञानिक विश्लेषण किया है। कई बार बच्चों की इच्छाएं और लालसाएं बड़ों की महत्वाकांक्षाओं और अपेक्षाओं के बोझ तले दबकर रह जाती है। बच्चे और अभिभावक इनके बीच की संवादहीनता की स्थिति बढ़ती जाती है। बच्चे और अभिभावक इनके बीच की संवादहीनता के कारण कई बार न तो बच्चे बड़ों की अपेक्षाओं को समझ पाते हैं और न ही बड़े बच्चों को समझ पाते हैं। इस बढ़ती संवादहीनता के कारण बच्चों में विद्रोह की प्रवृत्ति पनपने लगती है और जब तक बच्चे इस बात को समझ पाते हैं तब तक बहुत देर हो चुकी होती है। बच्चे विद्रोही बन जाते हैं। अतः हमें ऐसी परिस्थितियों से बचना चाहिए।